स्वागत है परमेश्चे के प्रेजंस में जीवत वचन में आप सब का स्वागत है तारीफ करो सब जन खोची अवाज में तारीफ करो हालेलूया, वचन सुनने के लिए त्यारों, वचन सुनने के लिए त्यारों, वो रिकलेसिया का स्वागत है, जो पहली बारा उनका भी स्वागत है, इशु मसी के समधी समधी नाम में, हालेलूया, एक वचन को हम पड़ेगे, पहला करंटियों, एक अध्याए, उसके चार व कि उसने अपना अनुग्रे मसी येसु दे द्वारा तो हाटे ते किती हैं तारीफ करो जोर से परमेश्वर के तो कि इसके द्वारा अनुग्रे आया बोलो जीजस के द्वारा बोलो इसके द्वारा हम पर अनुग्रे हुआ है मुझी अवास में अपने प्रोसी को बोलो इसके द्वारा हम पर अनुग्रे हुआ है आमेन हालिलूया बाइबल बताते हैं जो कोई विश्वास करेगा वो बचाया जाएगा हालिलूया जब आप इश्व मसी के उपर विश्वास करते हों, आप उस दिन अनुग्रे पाते हों, उस दिन अनुग्रे आपके उपर आता है, हालेलुया, जिस दिन आप परमेश्य प्रभी इश्व मसी के उपर विश्वास करते हों, यही मेरा उधार करता है, यही मुझे जंगा कर सकत यही मुझे चुड़ा सकता है, यही मेरी गरीपी को खटम कर सकता है, यही मेरे शिरापों को खटम कर सकता है, जब आप उसके विश्वास करते हो, कि उसने मेरे लिए क्रॉस को उठाया है सलीप को उठाया है और मेरे सारे पापो को अधर्म को सारी गल्पियों को क्रॉस के उपर ले लिया और मेरे सारे श्राफ अपने उपर ले लिये जब आप विश्वास करते हो आप उठार को पाते हो आप बचाये जाते हो आप अनुग रहे के नीचे आते हो इश्व मसे के समती समती नाम में हालेलूया हालेलूया करता जो कोई उसमे विश्वास करेगा वो ग्या पाएगा उधार को पाएगा जब हम प्रभु के उपर विश्वास करते हैं मुदार को पाते हैं मैं संडे बता रहा था कि अगर हमारी लाइफ में अनुग्रे है तीन चीजे हमारी लाइफ में जुरूरी है लेकिन जब अनुग्रे आता है तो चीजे अपने आप हमारी लाइफ में आती है हलेलुया अनुग्रे के साथ साथ हमारा नाम जीवन की फुशकत में हो, उसके बाद हमारे उपर पवित्रा आत्मा की मौध हो, जिसका नाम जीवन की फुशकत में ना मिला, उसको नर्ग की जील में डाल भी सिरीद कॉमosa कुछth रद कर दिया जाएगा, लेकिन जीवन की पुसकत में नाक कैसे लिखाया जा सकता है, और पवित्रा आत्मा की मोर कैसे लगती है, जब हम एक अनुग्रे को, एक परमेश्य की किर्पा को अपने ऊपर आता हुआ देखते हैं, हम अपने जीवन में उसे उताते हैं, और वो हालिलूया जब एक अनुग्रय के नीचे होता है व्यक्ति तो उसी दिन जान ले कि मेरा नाम जो है वो जीवन की पुस्कत में लिख लिया गया है मैं पवित्रा आत्मा का खुदावन का मोर किया गया बंदा हूं इश्व मसी के समर्थी समर्थी नाम में जिस दिन आपके उप पर अनुग्रय होता है हालिलूया जिस दिन आप विश्वास करते हो अनुग्रय को पाते हो लेकिन वही विश्वास अगर हमारी लाइफ में जिन्दगी फर्चलता है और उस विश्वास के द्वारा हम अपनी लाइफ में कार्य करना स्टार्ट करतेते हैं कर्म करना स्टार कर देते हैं वो अनुग्रय सदा के लिए अमारी लाइफ में पना रहता है यह टी एक पार विश्वास कर लिया जंग्याई लेली विश्वास कर लिया कोई काम नेंगा विश्वास कर लिया मैं एक चीज गहना जाते हूं परमिश्य का सभाव है किसी भी चोफ में चले सक्वाव है कि आपको चंगा करना हो हालेलुया आपको बड़े चमतकार देनी आपकी हिलिंग करनी ये प्रभु यूश्व मसी के सोभाउड में पाया जाता है उस हिलिंग उस दिलिवरंस को उस जुटकारे को उस चंक्याई को उस बड़ोती को संबालने के लिए जिस विश्वास के द्वारा हम मसी में आए हैं जिस विश्वास के द्वारा हमने उस पे विश्वास किया है उसको परकरार रखना पड़ता है और जब हम परक्रार रखते हैं, हम सदा के लिए आशिशों में चलते हैं, पीड़ी ओ पीड़ी तक आशिशों में चलते हैं इशुमसी के सामठी सामठी नाम में, कारीफ करो जों से जिनको समझ आ रहा है, हालेलूया, हालेलूया, अगर आपा नुग्रे पाए हुए लोग हो जीवन की पुसकत में आपना नाम है, मोर कीएगे आ आप लोग हो, अगर आप अनुग्रे पर नीचे नहीं हैं, मोर कीएगे नहीं हो अनुग्रय के नीचे आने के लिए आपको विश्वास में आना पड़ेगा कि वो ही उधार करता है वो ही छुडाने वाला परमेशर है वो ही मुझे स्वर्क में ले जा सकता है वो ही मुझे नर्क जाने से रोक सकता है आमेन हालिलूया कि जो विश्वास के द्वारा इश्व मसीगों पर विश्वास किया यहां आज मैं विश्वास करता हूं आप उधार देखते हूं आप अनुग्रह देखते हूं लेने उसके बाद जिस विश्वास के द्वारा हम मसी में आये हैं जिस विश्वास के द्वारा हम अनुग्रह क लोगों को बंदिदा में ढालने के लिए आज रहा हैं उन्हें रास्ते में प्रभजी शुम सीब अबोन को प्रोश लोगों को सकाद के लिए जा रहा था लोगों को बंदी गड़ा सब्सक्राइप जा रहा थ है और आस्ते में प्रभुशिश्यु मसीम मिलते हैं और उसको गहते हैं और मुझे क्यों सदाता है थो मुझे क्यों सदाता है किता हे प्रभु तू कौन है किता मैं यिश्व हूँ जिसको तू क्या करता है सबाता है हालिलुया पर उसने उस टाइब भिश्वास किया हाँ सच मुछ केवल प्रभु यिश्व मुस्ही मुझसे बात करा और कोई नहीं उसने ऐसे एक एक नगर का नाम बता है कि इस नगर में चला जा, एक सर्वंट, एक मैन अफगार तेरे पास आएगा, परमेशन हननिया को त्यार किया, कि जा जाकर उसे ब्लेस कर, हालिलूया, और हननिया आने के लिए त्यांग नहीं था, कि मैं नहीं जा सकता हूं, तो कि वो वो विश्वासियों को मारने वाला बंदा है, वो हमें ग्रिफतार करने के लिए आ रहा, मैं क्यों जा हूं, जाता तिर को जाना पड़ेगा, वो आप पॉलस नहीं, वो सौल निरा पॉलस है, वो क्या है, पहले जैसा नहीं है, वो मेरा बुल चुका है, मैंने उसे चुल ल लिया, उसी टाइम, चेलों के साथ कुछ टाइम स्ट्रंगती की, तुरंत पाइबल पकड़ी आर, परचार करने लगा जीजस का, हालिलुया, समधारी मेरी बात की, यब आपके उपर अनुग्रह होता है, आपने केबल अनुग्रह को ले लिया, उसको संभालने के लिए नीचे आना है, और उस विश्वास के मताभी आपने काम करना है, लूया, जोर से हालिलिया बोलो जो समध रहे हैं, आज के वचन को, जोर से हालिलिया बोलो, आमें, आमें, अब विश्वास में अनुग्रय के नीचे आए, उसके बाद आपको कार्य करना है, उसके बाद आपको कर्म दिखाना है, बगतुस्मा लेकर, तोबा करके, पवित्रा आत्मा पाकर, हालिलुया, प्रभु के सूसमाचार के लिए निकलना है, प्रभु के कामों के लिए निकलन में निकलना है, ताकि वो अनुग्रय सदा के लिए आपके साथ बना रहे, नहीं तो अनुग्रय छीनना जा सकता है, अनुग्रय से नीचे से आप निकल सकते हूँ, विश्वास करने के बाद आपको क्या करना पड़ता है, करम करना पड़ता है, तागर आपका विश्वास फोका ना दिखे कि सिरफ मूह तो ना दिखे कि मैं इश्वी ते विश्वास करना पर सटे कम ना सुद्रे होन विश्वास करने के बाद अनुगरきます लेने के बाद आप जीजस जैसा सुभाव रखो जीजस जैसे प्रात्ना रखो और जीजस जैसे आप काम कर पाऊगे, काम देख पाऊगे, इश्व मसीगे सामर्ती, सामर्ती और पवितर नामने आमें हालिलुईया आपके एवल विश्वास विश्वास, विश्वास की रट नहीं लिगा सकते, विश्वास के साथ, जिसके लिए आप विश्वास कर रहे हो, आपको उस विश्वास के मताबिक चलना भी पड़ेगा और काम भी करने पड़ेगा, आमेन, हलेलुया, नतीन बादे और बताई, सबसे बड़ी आशिश अगर है, तो वो आपके जीवन क बदलना है, सबसे बड़ा अगर मिरिकल्स है चर्च में, तो आपके जीवन का बदलना है, सबसे बड़ा मददगार अगर आपकी लाइफ में है, तो वो पवित्रा आत्मा है, मरी बात को कितने जंग समझ रहे हैं, और सबसे बड़ी बरकत अगर है, तो वो क्या है, का अनुब्र है आपके उपर, हालिलूया, कितने जन चाते हैं कि मैं स्वर्च में जाओं, कितने जन चाते हैं कि मैं बचाओं, बच जाओं मेरा गराना बचाया जाए, आज एक विश्वास करना है, कि केवल इशु मसीही उधार करता है, इशु मसीही मुक्ती दाता है, गृब् से निकाल सकता है आमे आमी हाललूया जोर से बोलो हाललूया हाललूया पारमेशे से यह यह वोड जो था 3 बजे राथ 3 बजे मिला मैं इस वोड को लेकर को गरी पहला भाग मैं जो संडे दे चुका था और मैं कम्फ्यूस था कि प्रभु मुझे बात कर मैंने क्लिसिया में जाना मुझे बात कर साधे तीन बजे परमेशन ने उठाया कहता लिख मैं तुझे लिखाता हूँ कहता अगर अनुग्रय को संभालना है इनको बोलो जिस विश्वास में तुम खड़े हो उस विश्वास के मताबिक तुम क्या करो काम भी करो इनका अनुग्रय बना रहेगा ये अनुग्रय के नीचे चलेगे आमेन, हालेलुया फिर प्रातना करने की जुरूरत नहीं है कि मेरा नाम प्रभु जीवन की पुसकत में लिख फिर प्रातना करने की जुरूरत नहीं है प्रभु मुझे मेरे उपर मोर लगा फिर प्रातना करने की जुरूरत नहीं है जब आप अनुग्रय के नीचे चलते हो किर्पा के नीचे चलते हो प्रभु के फजल के नीचे रहते हो आप इन दोनों चीजों को फ्री में पाते हो ये फ्री में मिलती है आमेन हालिलूया हालिलूया और ये जुरूरी है स्वर्ख जाने के लिए ये जुरूरी है परमेशन के अनुग्रे के नीचे आना पुराने समय में ऐसे अनुग्रे कि देनी मिल जाते थे हैं ऐसे किसी के उपर किपा नहीं हो जाती थी उसको बहूत बड़ा बलीताय देना पड़ता था अपनी जिल्दी का है बहुत बड़ा बली दान, उस बहुत सारे सताओं के बीच में निकलना पड़ता था, और फिर भी उसे पवितरताई में रहना पड़ता था, आप यूसफ को देखों, कितने गस्ट मसीब्तों से गुजरा, कितनों ने उसके विरोध में बोला, कितने उसके विरोध में आया, अपनी उसके विरोध में हो गए, पहले असान नहीं था अनुग्रय पाना, लेकिन जब हम नए नेम को पड़ते हैं तो जो कोई विश्वास करे, वो बचा लिया जाएगा, वो उधार पाएगा, वो अनुग्रय को पाएगा इश्व मसीगर सामर्थी सामर्थी नाम में, हा अलेलुया, अच्छे काम, भलाई के काम, प्रातना करना, वचन को पढ़ना, फास्टिंग में जाना, एक अच्छी लाइफ जीनी, बाइबल के काडिंग, एक अच्छा पढ़ना, हालेलुया, यह अनुग्रय सदा के लिए फिर आपके साथ रहेगा इश्व मसीगर नाम में जीनी बाइबले।